नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सही जानकारी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं लेकर के आया हूं आप सभी सैनिकों, भूतपूर्व सैनिकों के लिए सैनिक वेलफेयर या फिर Rajya Sainik Board के पूरे कॉन्टैक्ट नंबर, उनका पता और उनका ईमेल आईडी। और दोस्तों इसमें खास बात यह है कि आपको आपके राज्य का और आप ज़िले का है उन सभी का कॉन्टैक्ट नंबर और उनका ईमेल आईडी पते के साथ मिलेगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा सैनिक बोर्ड। दोस्तों Rajya Sainik Board के बारे में आज मैं यहां पर आपको दिखा रहा हूं। इसका एक दूसरा वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं सभी स्टेट का अलग-अलग दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों ये वीडियो अगर एक में मैं बनाता तो बहुत लंबा हो जाता, इसलिए मैंने ये डिसीजन लिया है कि आज का जो मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ पार्ट वन, इसमें आपको सिर्फ Rajya Sainik Board के ही पते और उनका कॉन्टैक्ट नंबर ईमेल आईडी के साथ दिखाऊंगा। साथ ही दोस्तों आप लोगों से अनुरोध करना चाहूँगा कि जो लोग पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं वो इसे सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा लें ताकि मेरी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचता रहे। अब दोस्तों आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले मिलता है आंध्र प्रदेश का Rajya Sainik Board. तो दोस्तों इसका यहाँ पर पूरा एड्रेस दिया गया है। उसके बाद दोस्तों लास्ट में आप देख रहे हैं जो टेलीफोन नंबर वाला कॉलम है वहाँ पर उसका टेलीफोन नंबर दिया गया है। उसके बाद मोबाइल नंबर भी दिया गया है दोस्तों, उसके साथ ही आपको ईमेल आईडी भी दिया गया है। दोस्तों मैं इसी तरह से सभी का दिखाऊंगा। आप लोगों से अनुरोध है कि यदि आपको वीडियो देखने में कोई भी परेशानी हो तो आप वीडियो को पॉज करके देख लीजिए। अब दोस्तों अगला जो Rajya Sainik Board है उसकी तरफ चलते हैं। यह है अरुणाचल प्रदेश का। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं इसमें भी सेम उसी तरह से एड्रेस दिया गया है, साथ ही कॉन्टैक्ट में उनका फ़ोन नंबर और मोबाइल नंबर दिया गया है, साथ ही इसमें ईमेल आईडी भी दी गई है। आप लोग जो अरुणाचल प्रदेश से रहने वाले हैं वो लोग यहाँ पर अपने Rajya Sainik Board में संपर्क कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर आता है आसाम का। तो यहाँ पर आपको आपकी स्क्रीन पर आसाम का Rajya Sainik Board का पूरा एड्रेस दिया गया है, साथ ही फ़ोन नंबर भी यहाँ पर दिए गए हैं और एक ईमेल आईडी भी दी गई है। उसके बाद आते हैं हम बिहार में। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बिहार का Rajya Sainik Board का पूरा एड्रेस दिखाया गया है। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर उनका फ़ोन नंबर और ईमेल का पता, साथ ही मोबाइल नंबर भी यहाँ पर मेंशन किया गया है।
उसके बाद दोस्तों हम आगे की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों अगला जो Rajya Sainik Board है वो छत्तीसगढ़ का है। तो दोस्तों यहाँ पर उसका भी पूरा एड्रेस दिया गया है, साथ ही फ़ोन नंबर दिया गया और मोबाइल नंबर भी दिया गया है। आपको यहाँ पर ईमेल एड्रेस भी दिया गया है, साथ ही आपको वेबसाइट का पता भी नीचे दिखाया गया है। इसके बाद दोस्तों अगला जो Rajya Sainik Board है वो है गोवा का। तो दोस्तों इसमें भी गोवा का एड्रेस मेंशन किया गया है, साथ ही आपको फ़ोन नंबर भी दिया गया है, साथ ही आपको मोबाइल नंबर भी दिया गया है। इसके साथ ही एक ईमेल आईडी भी यहाँ पर दी गई है। आपको कोई समस्या हो तो आप लोग यहाँ पर जो गोवा से रिलेटेड हैं वो अपना ईमेल भेज करके अपनी समस्याएं बता सकते हैं। उसके बाद सातवें नंबर पर दोस्तों गुजरात का आता है। तो गुजरात का Rajya Sainik Board है, उसका एड्रेस यहाँ पर दिया गया है। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर फ़ोन नंबर दिए गए हैं और संबंधित सोल्जर इस ईमेल आईडी से सहायता प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आता है हरियाणा राज्य का। तो दोस्तों यहाँ पर जो Rajya Sainik Board है उसका भी पूरा एड्रेस दिया गया है, साथ ही आपको दो फ़ोन नंबर भी यहाँ उपलब्ध कराए गए हैं और एक ईमेल आईडी यहाँ पर दी गई है। इसके बाद हम दोस्तों थोड़ा सा और नीचे चलते हैं तो यहाँ पर दोस्तों हिमाचल प्रदेश का आ जाता है। तो Rajya Sainik Board हिमाचल प्रदेश का पूरा एड्रेस यहाँ पर दिखाया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर तीन फ़ोन नंबर भी दिए गए हैं, साथ ही एक मोबाइल नंबर भी यहाँ पर दिया गया और साथ ही दोस्तों यहाँ पर एक ईमेल आईडी भी दी गई है। इसके बाद दोस्तों आता है जम्मू एंड कश्मीर का। तो यहाँ भी दोस्तों एड्रेस पूरा दिखाया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर तीन कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए यानी फ़ोन नंबर दिए गए हैं, साथ ही एक मोबाइल नंबर भी दिया गया है और एक ईमेल आईडी भी यहाँ पर दी गई है, जिस पर जम्मू कश्मीर से संबंधित इस पर अपनी समस्याएं प्रेषित कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आता है झारखंड का नंबर। तो यहाँ पर झारखंड का भी पूरा पता दिया गया है, साथ ही दो फ़ोन नंबर अवेलेबल कराए गए हैं और एक मोबाइल नंबर भी अवेलेबल कराया गया है, साथ ही एक ईमेल आईडी भी यहाँ पर मेंशन की गई है। इसके बाद दोस्तों बारहवें नंबर पर आता है कर्नाटका। तो यहाँ भी दोस्तों Rajya Sainik Board का पूरा का पूरा पता यहाँ पर दिया गया है, जो कि बंगलौर में है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो जो फ़ोन नंबर दिए गए हैं उसके साथ ही एक जो है वो मोबाइल नंबर भी उपलब्ध कराया गया है और आपको एक ईमेल आईडी भी दी गई है जिस पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर आता है केरला का। तो दोस्तों यहाँ भी पूरा एड्रेस दिया गया है, साथ ही आपको तीन फ़ोन नंबर उपलब्ध कराए गए हैं और एक जो है वो मोबाइल नंबर दिया गया है। साथ ही आपको एक ईमेल आईडी आप लोगों को यहाँ पर दी गई है जिस पर केरला से संबंधित सैनिक अपनी समस्याओं के बारे में अवगत करा सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है मध्य प्रदेश का Rajya Sainik Board का पूरा एड्रेस। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीन फ़ोन नंबर दिए गए हैं, उसके साथ ही एक मोबाइल नंबर दिया गया है और यहाँ पर तीन ईमेल आईडी जारी की गई हैं। साथ ही दोस्तों एक यहाँ पर वेबसाइट भी दी गई है। तो दोस्तों जो लोग मध्य प्रदेश से संबंधित है वो संबंधित माध्यम से अपनी समस्याओं का निराकरण करा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नंबर आता है महाराष्ट्र का। तो दोस्तों यहाँ पर उसका पूरा एड्रेस दिखाया गया है। यहाँ पर पांच फ़ोन नंबर दिए गए हैं, साथ ही एक मोबाइल नंबर दिया गया जिन पर सैनिक संपर्क कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो ईमेल आईडी दी गई हैं और एक जो है वो वेबसाइट का पता यहाँ पर दिखाया गया है। इसके बाद नंबर आता है दोस्तों मणिपुर का। तो जो Rajya Sainik Board है मणिपुर का, उसका पूरा एड्रेस यहाँ पर दिखाया गया है दोस्तों। साथ ही दोस्तों एक फ़ोन नंबर और एक मोबाइल नंबर यहाँ पर दिया गया है और एक ईमेल आईडी उपलब्ध कराई गई है। इसके बाद नंबर दोस्तों आता है वो है मेघालय का। तो दोस्तों यहाँ पर मेघालय का पूरा एड्रेस दिया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो फ़ोन नंबर जारी किए गए हैं और एक मोबाइल नंबर भी उपलब्ध कराया गया है। साथ ही दोस्तों एक ईमेल आईडी भी यहाँ पर दी गई है जिसके माध्यम से सभी सैनिक एवं भूतपूर्व सैनिक अपनी समस्याओं के बारे में सूचित कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मिजोरम का जहाँ पर भी Rajya Sainik Board है वहाँ पर का पूरा एड्रेस दिखाया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर तीन जो है वो फ़ोन नंबर जारी किए गए हैं और एक जो है वो मोबाइल नंबर जारी किया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर दो जो है वो ईमेल आईडी जारी की गई है और वेबसाइट जो है वो भी एक यहाँ पर जारी की गई है। तो दोस्तों यहाँ पर जो नागालैंड है वहाँ का पूरा एड्रेस यहाँ पर दिखाया गया है। उसके बाद यहाँ पर जो है वो तीन जो है वो फ़ोन नंबर उपलब्ध कराए गए हैं और एक मोबाइल नंबर यहाँ पर उपलब्ध कराया गया है। एक ईमेल आईडी भी यहाँ पर मेंशन की गई है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर एक वेबसाइट भी उसका एड्रेस बताया गया है। उसके बाद दोस्तों चलते हैं तो आगे मिलता है उड़ीसा का। तो उड़ीसा में दोस्तों जहाँ पर Rajya Sainik Board स्थापित किया गया वहाँ का पूरा एड्रेस यहाँ पर दिखाया गया है जो कि भुवनेश्वर में है। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर दो फ़ोन नंबर उपलब्ध कराए गए हैं, एक मोबाइल नंबर भी दिखाया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर दो जो हैं वो आपको ईमेल आईडी दी गई हैं। इसके बाद दोस्तों अगला नंबर आता है पंजाब का। तो दोस्तों यहाँ पर पंजाब का Rajya Sainik Board का पूरा का पूरा एड्रेस यहाँ पर दिखाया गया है। उसके बाद दोस्तों इसमें दो जो हैं वो फ़ोन नंबर दिए गए हैं, साथ ही एक मोबाइल नंबर यहाँ पर उपलब्ध कराया गया है और दो ईमेल आईडी भी यहाँ पर दी गई हैं। साथ ही दोस्तों आप यहाँ पर देख पाएंगे कि नीचे वेबसाइट का भी पता दिया गया है जो कि पंजाब से रिलेटेड सैनिकों एवं भूतपूर्व सैनिकों के लिए उपयोगी है। उसके बाद दोस्तों अगला नंबर जो आता है वो आता है राजस्थान का। तो दोस्तों यहाँ पर राजस्थान के सैनिकों के लिए एक Rajya Sainik Board का जो गठन किया गया है वो दोस्तों जयपुर में है और उसका पूरा पता यहाँ पर दिखाया गया है और यहाँ पर उसके चार फ़ोन नंबर दिए गए हैं संपर्क के माध्यम। उसके साथ ही दोस्तों एक मोबाइल नंबर भी जारी किया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर ईमेल आईडी एक दी गई है। इसके बाद दोस्तों अगला जो नंबर आता है वो आता है सिक्किम का। तो दोस्तों सिक्किम का जो Rajya Sainik Board है उसका यहाँ पर पूरा एड्रेस दिया गया है। साथ ही दोस्तों दो मोबाइल नंबर जारी किए गए हैं और एक जो है वो फ़ोन नंबर जारी किया गया है और यहाँ पर एक ईमेल आईडी भी दी गई है जिस पर संबंधित राज्य के सभी भूतपूर्व सैनिक अथवा उनके डिपेंडेंट या फिर सोल्जर जो कि सेवारत हैं वो अपनी समस्याएं बता सकते हैं या सहायता प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला नंबर आता है तमिलनाडु का। तो दोस्तों यहाँ पर दोस्तों पूरा का पूरा एड्रेस आपको दिखाया गया है तमिलनाडु के Rajya Sainik Board का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीन फ़ोन नंबर जारी किए गए हैं। उसके साथ ही दोस्तों एक जो है वो ईमेल आईडी दी गई है जिसके माध्यम से सैनिक अपनी समस्याएं बता सकते हैं या फिर कोई भी समस्या है उससे संबंधित अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला नंबर आता है तेलंगाना का। तो उसका भी दोस्तों यहाँ पर पूरा का पूरा एड्रेस दिखाया गया है और दो जो है वो फ़ोन नंबर जारी किए गए हैं, एक जो है वह मोबाइल नंबर जारी किया गया है। साथ ही दोस्तों एक ईमेल आईडी उपलब्ध कराई गई है जिस पर संबंधित राज्य के सैनिक अपनी समस्याओं का निराकरण कराने हेतु ईमेल भेज सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर आता है त्रिपुरा का। तो दोस्तों यहाँ पर त्रिपुरा का Rajya Sainik Board जो है उसका एड्रेस दिखाया गया है। उसके बाद यहाँ पर दो जो है फ़ोन नंबर जारी किए गए हैं और दो ही ईमेल आईडी भी जारी की गई हैं। तो दोस्तों संबंधित राज्य के सैनिक इस पर अपनी समस्याएं बता सकते हैं या फिर सहायता प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला जो नंबर आता है वो आता है उत्तराखंड का। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उत्तराखंड में जो Rajya Sainik Board है उसका पूरा एड्रेस यहाँ पर दिखाया गया है जो कि देहरादून में है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीन फ़ोन नंबर जारी किए गए हैं, एक ईमेल आईडी भी जारी की गई है।
साथ दोस्तों एक वेबसाइट भी यहाँ पर है जिसका पता यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। तो संबंधित जानकारियाँ संबंधित राज्य के सैनिक इस वेबसाइट पर विजिट करके भी ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला नंबर आता है उत्तर प्रदेश का। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का जो Rajya Sainik Board है वह लखनऊ में स्थित है दोस्तों, उसका पूरा पता यहाँ पर दिखाया गया है। और यहाँ पर दोस्तों तीन फ़ोन नंबर भी जारी किए गए हैं और एक सीयूजी नंबर मोबाइल का जारी किया गया है। साथ ही दोस्तों एक ईमेल आईडी भी उपलब्ध कराई गई है जिसके माध्यम से उत्तर प्रदेश में रहने वाले या उत्तर प्रदेश से संबंधित सैनिक एवं भूतपूर्व सैनिक एवं उनके डिपेंडेंट सहायता प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला नंबर आता है वेस्ट बंगाल का। तो दोस्तों यहाँ पर वेस्ट बंगाल के Rajya Sainik Board का एड्रेस दिया गया है और यहाँ पर दो फ़ोन नंबर भी दिए गए हैं, एक मोबाइल नंबर भी जारी किया गया है। साथ ही दोस्तों एक ईमेल आईडी भी उपलब्ध कराई गई है ताकि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से सभी सैनिक अथवा भूतपूर्व सैनिक या फिर उनसे संबंधित डिपेंडेंट अपनी समस्याओं को ईमेल के माध्यम से वेस्ट बंगाल Rajya Sainik Board को शेयर कर सकें। इसके बाद दोस्तों अगला जो नंबर आता है वो अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह का। तो दोस्तों इसका भी पूरा एड्रेस यहाँ पर दिया गया है जो कि पोर्ट ब्लेयर का है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो फ़ोन नंबर जारी किए गए हैं, साथ ही दोस्तों एक मोबाइल नंबर भी दिया गया है और दोस्तों यहाँ पर एक ईमेल आईडी भी जारी की गई है जिसके माध्यम से सैनिक अपनी समस्याओं को अवगत करा सकते हैं। अगला नंबर दोस्तों आता है चंडीगढ़ का। तो यहाँ पर चंडीगढ़ का भी पूरा पता यहाँ पर दिखाया गया है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है वह पांच फ़ोन नंबर दिए गए हैं जिन पर कि संपर्क किया जा सकता। साथ ही एक मोबाइल नंबर भी उपलब्ध कराया गया है और एक ईमेल आईडी भी यहाँ पर दी गई है। इसके बाद दोस्तों आता है दिल्ली का। तो दिल्ली के Rajya Sainik Board का यहाँ पर पूरा पता दिखाया गया है। उसके बाद दोस्तों दो फ़ोन नंबर भी उपलब्ध कराए गए हैं और एक जो है वो मोबाइल नंबर भी उपलब्ध कराया गया है। साथ ही दोस्तों एक ईमेल आईडी भी दी गई है। उसके बाद दोस्तों अगला नंबर आता है Rajya Sainik Board पांडुचेरी का। तो पांडिचेरी का दोस्तों जो है वो पूरा पता यहाँ पर दिखाया गया है पांडुचेरी का। और दोस्तों यहाँ पर दो फ़ोन नंबर दिए गए हैं, साथ ही दोस्तों एक ईमेल आईडी भी यहाँ पर मेंशन की गई है जिस पर संबंधित सभी सैनिक अपनी समस्याओं के बारे में अवगत करा सकते हैं या फिर सहायता प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों अगले वीडियो में मैं दिखाऊंगा कि सभी स्टेट के अंदर जो भी ज़िले हैं उनके अंदर जो Sainik welfare office या फिर आप ये कह सकते हैं कि JILA SAINIK BOARD जो बनाए गए हैं उनका जो एड्रेस और उनका फ़ोन नंबर, उनका जो ईमेल आईडी है वह मैं आप सभी को दिखाऊंगा, ताकि आप लोग हमेशा अपने सैनिक बोर्ड से जुड़े रह सकें। तो आशा करता हूं ये वीडियो और जानकारी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। कृपया इसे लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें ताकि सभी लोग इस जानकारी को प्राप्त कर सके और यदि उनको कोई परेशानी आए या कोई जानकारी लेना हो तो अपने Rajya Sainik Board या जिला सैनिक बोर्ड से वो डायरेक्ट कांटेक्ट कर सके। तो यदि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को अवश्य दबा लें ताकि हमारी वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आप उन जानकारियों को प्राप्त करते रहें। तो मिलता हूं एक नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।